9 दिसंबर को नहर किनारे मिली लाश की गुथी सुल जाने में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। हरदा जनपत अद्धिक्ष रेवा पटेल का पती ही कातिल निकला है। दंफर की बैटरी चोरी होने के शक में मार्पिट की दोरान मरतक अनिल मानिक की जान गई थी। हत्या को एक्सटेंट साबित करने के लिए रचा गया था सडियंत्र। हरदा 9 दिसंबर को भुवन खेडी ग्राम कोटवार ने पुलिस को सुचना दी कि बड़ी नहर के पास एक युवक पड़ा है जिस पर पुलिस मौके पर पहुची और लाज को पोस्ट माड़म के लिए भेज़ दिया। और मर्ग कायम कर जाश शुरू कर दी। मरतक की कॉल डिटेल के माध्यम से पुलिस अपराधी तक पहुच गई। अपराधी हरदा कॉंग्रेस समर्थीत जनपत पंचायत अध्यक्षर रेवा पटेल का पती धर्मेंदर पटेल निगला। पुलिस ने धर्मेंदर पटेल संदीब गुरजर आटो चालक जाहित के खिलाब मामरा दर्जकर जाश में लिया। हरदा से अलोग गोर की रिपोर्ट होला कि आट तारीक की शाहं को मुबाइल मंद हो गया है। बैटरी चोडी करें थी तो उसने म्र्चत में बेटरी बरामत कर ली थी। तो उसने किर्केट के बैट से उसे मारा था उसके कहीं अंदुनों ही चोट आ गई और ये इन्हों ने ओटो को भी बुलवाया ओटो चालक से कहा कि इसको ऑस्पिटल ले चलो तो इन लोगों ने जब देखा कि ऑटो में ही सन्दम तोड़ दिया तो गभरा गए तीनों लोग जिसमें सन्दीबूजर जिसने साथ दिया इसका ओटो चालक, जिसने राध भर इसको खेट में रखा और धर्मो पटेल तो इन धर्मो पटेल ने डंपर इसके शाइट से चड़ा दिया ताकि ये लगया कि accident हुआ है तो इसमें तीन सादो आरोपी है और तीनों आरोपी मै है मर्तक का अभी एक किया हुई है संधी भूजर की धर्मेंद पटेल जो है रिवा पटेल है उनके जन्मत पंचायत अध्यक्ष कॉंग्रेस से हैं उनके पती है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले